नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, कहा जाता है देवी माँ के दिन में कभी किसी के साथ अन्याय नहीं होता। देवी माँ गलत का साथ कभी नहीं देती है। देवी का कि इस पावन महीने में रूही की ज़िंदगी में एक ऐसी मुसीबत आ चुकी है जिससे रूही चाहकर भी दूर नहीं कर पा रही है। दोस्तों, टीवी सीरियल मन सुंदर में आ चुका है एक बहुत बड़ा ट्विस्ट। इस ट्विस्ट के कारण रूही का नाहर के साथ हमेशा के लिए साथ छूट जाने वाला है, क्योंकि रूही के इस दुनिया से जाने की झूठी खबर को सच मानकर नाहर की ज़िंदगी को और आगे बढ़ाने के लिए दादी और सोनी इस देवी माँ के महापर्व पर ही नाहर की शादी अग्नि के साथ करने जा रहे हैं। नाहर और अग्नि की शादी इस देवी माँ के पावन महीने में होने जा रही है। दोस्तों, रूही का कलेजा ही बाहर आ जाने वाला है, क्योंकि रूही के जीते जी ही अग्नि नाहर से शादी करने जा रही है। रूही को अलग कर खुद नाहर को अपना बनाने में अग्नि कामयाब रही। दोस्तों, रूही अगर अपने जीवित होने की सच्चाई सभी को नहीं बताई तो अग्नि की शादी नाहर के साथ हो जाएगी। नाहर अग्नि के साथ शादी बिल्कुल भी नहीं करना चाहता है, क्योंकि नाहर अग्नि से प्यार नहीं करता है, उससे केवल दोस्ती के नाते उसके साथ रहता है। लेकिन दादी की यह चाल शुरू से रही है अग्नि को नाहर की पत्नी बनाने की है, और आज अग्नि और दादी इस चाल में कामयाब हो गई। दोस्तों, रूही को यह नहीं समझ आ रहा होता है कि वो करे तो करे क्या, लेकिन जो भी हो देवी माँ उसका ही साथ देती। जो सच्चा हो अग्नि और नाहर के रिश्ते जुड़ने से वो ही रोक सकती है, क्योंकि सारी सच्चाई बिल्कुल सही तरीके से उन्हें मालूम होती है। अग्नि और नाहर की शादी की सारी तैयारियां हवा के स्पीड से कार्रवाई जा रही है। दोस्तों, रूही एक ऐसा काम करने वाली है जिससे अग्नि की शादी भी रुक जाने वाली है और उसकी सारी घटिया सच्चाई भी बाहर आ जाने वाली है। दोस्तों, सच्चाई को कितना भी छिपाया जाए वो बाहर आता ही है। रूही को नाहर से भले ही कुछ दिनों तक दूर रहना पड़ा है, लेकिन अब अग्नि की नाहर की ज़िंदगी से हमेशा के लिए सफाया हो जाने वाला है। दोस्तों, ऐसा आप भी चाहते हैं तो देवी माँ से प्रार्थना ज़रूर कीजिएगा।